जय गंगा माता दोस्तों, मैं VickyBarthwal और आज की वीडियो में मैं आपको harkipuri haridwar में जो आरती होती है उसके आपको लाइव दर्शन कराऊंगा। कृपया इस वीडियो को लास्ट तक देखें और अगर चैनल में फर्स्ट टाइम आए हैं, पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि मैं ऐसे ही भगवान की और धार्मिक स्थानों की भारत में जहाँ जहाँ हैं वहाँ की वीडियो लाने की कोशिश करता हूँ और आप घर बैठे धार्मिक स्थानों की वीडियो देख सकते हैं। यह इस टाइम पे शाम को पाँच साढ़े पाँच बजे करीबन harkipuri haridwar में मुख्य घाट में आरती हो रही है। यह आरती दोनों टाइम होती है। शाम की आरती बहुत भव्य होती है। अलग-अलग पंडित जी आपको दिख रहे होंगे। बड़ी-बड़ी आरती, बड़े-बड़े दीपक लेके माँ गंगा की आराधना आरती कर रहे हैं। आप कृपया कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव या जय गंगे माता ज़रूर लिखें। आपकी मनोकामना पूरी ज़रूर होगी। harkipuri haridwar में आप जब भी आएँ तो शाम की आरती ज़रूर देखें। शाम को थोड़े टाइम पहले आकर आप अपनी जगह ग्रहण कर लें, क्योंकि काफ़ी भारी मात्रा में भीड़ होती है। पास से अगर आरती को देखना है तो शाम को आके सबसे आगे आकर बैठ जाएं। आरती करने के बाद यहाँ पर आपको फूल सामग्री भी मिल जाती है, जिससे कि आप माँ गंगा की आ, की आरती अर्चना कर सकते हैं। माना जाता है कि माँ गंगा में नहाने के बाद और आरती देखने के बाद इंसान की सारी मनोकामनाएं पूरी होती हैं। इस टाइम दिसंबर का टाइम है तो का ठंड बहुत ज़्यादा है। अगर आप हरिद्वार आने की सोच रहे हैं तो गर्म कपड़े ज़रूर लाएं, खासकर बच्चों के लिए तो गर्म कपड़े ज़्यादा से ज़्यादा लाना ना भूलें। हर की पौड़ी में जो गंगा जल है वो काफ़ी ठंडा है। इस टाइम दिसंबर के टाइम में harkipuri haridwar में जो गंगा जल है वो कम कर दिया जाता है, क्योंकि यहाँ पे साफ़ सफाई का काम ज़्यादा होता है। और आपसे मैं एक अनुरोध ज़रूर करना चाहूँगा अपने इस चैनल के माध्यम से, जब भी आप harkipuri haridwar आएँ या फिर भारत के किसी भी धार्मिक स्थान में जाएं तो वहाँ पर गंदगी ना करें, क्योंकि यह एक धार्मिक स्थान है और हमारे धार्मिक भावनाओं से जुड़ा हुआ है। हम अगर गंदगी करेंगे तो दूसरा बंदा जो आएगा उसे कैसा लगेगा, वो हम अपने ऊपर भी लेके देख सकते हैं। साथ ही साथ मैं कुछ लोगों को देखता हूँ माँ हर की गंगा में नहाने के बाद अपने पुराने कपड़े वस्त्र वहीं पर छोड़ देते हैं, जो कि बहुत ही गलत है। कृपया आप उन पुराने वस्त्रों को कूड़ेदान में डालें। harkipuri haridwar trust ने जगह-जगह पे कूड़ेदान लगा रखे हैं। आप लोग कृपया उस कूड़ेदान का ही प्रयोग करें और माँ गंगा को साफ रखने की कृपा करें, क्योंकि माँ गंगा है तो हम हैं। आशा करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो। वीडियो लगी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर करके जाएं। जय गंगे माता।